आज के भागत कथा में तो अभी हम देख रहे हैं कि प्रभपाद ने बाउरी में जो है मकान क्राप कर लिया है जिसको मैचलेस गिफ्ट करके वो जो कमरा था और वहां से प्रभपाद प्रचार कर रहे हैं तो अभी प्रभपा जो है यमुना के टट पे विंदावन में निवास कर रहे थे जो मंदिर जो मकान में ठेरे थे उनके सामने ही रादा दामोदर मंदिर में पहले उदर रह रहे थे और उससे पहले प्रभपाद यमुना के टट पे रह रहे थे तो उदर से इतने दूर से आ जगा अलग था पर ज्ञान वही देना चाहते थे जो सबसे उत्तम ज्ञान था जो उनके पास व्रिंदावन में जो भागवतम लिख रहे थे और वही ज्ञान देने के लिए अभी एक दूसरे वातावरण में आये थे देने के लिए तो भूपाद हमरेशा ये बताते थे कि आप जो भी कृष्ण भक्ती में करें वो हमेशा आपके कल्यान के लिए आपसे जुड़ जाएगा तो गीता में भी कृष्ण भगवान बताते हैं नेहा भी करम नाशुर्षी प्रद्वायुने विद्यतों सौल्पाम अपी अस्यद रमस्यत रायतों मुहतो भेवाद अर् जादा कृष्ण भक्ती अच्छे से बता पा रहे थे क्योंकि बाउरी में और बाकी जगह पे उनके पास उनका खुद का कमरा नहीं था तो यहां पे उनको एक कमरा प्रचार के लिए मिला था और एक कमरा रहने के लिए उनको मिल रहा था तो वो सारे जितने भी लोग थे उन सबको काफी कृष्ण भक्ती के लिए जोर दे रहे थे हैं प्रवपाद बोलते हैं यह उनके प्रवचन में से वहां तक उसका कोट आ रहा है कि प्रवपाद उनको बता रहे थे कि हर कोई जो है भगवान का भक्त बन सकता है यहां तक ही चैतने महापुवू बताए कि अ नामाचार्य बनाये था जबकि वो एक मुसल्मान परिवार में पैदा हुए तो प्रवपाद बताने लगे कि किसी को भी जो है यहां पे आने से भले ही उसका कोई भी कैसा भी जनम हो उसने कुछ भी कारिय किया हो उसका कोई फरक नहीं पड़ता और हर कोई जुड़ सकता ह और चैतने महापुरू ने तो यहां तक बताया कि हर कोई जुड़ सकता है और जुड़ने के बाद वो जो है गुरू भी बन सकता है अगर वो कृष्ण भक्ती का ज्यान जो विज्ञान है वो समझ सके और दूसरों को बता सके तो प्रवपाद बोले यह है विज्ञान गीता में बताया गया और कोई भी इसको समझ लेगा तो वो गुरू बन सकता है तो देखे यहां पर बता रहे हैं कि हर कोई गुरू बन सकते हैं यह चैतने महापुरू का शिक्षन है और हम चैतने महापुरू के हमें शलोक मालूम है जो बताया है भारत भुमिलो होईलो मन अनुसे जनम यार। जनम सार्थख करी करो करो तो विशेशुप ते च एक लेकरो दूर्था करो करो औरो हुआ। वो बोलते थे कि सबसे उत्तम वो है जो भजनानंदी है और भजनानंदी होते वे गोशनानंदी बनता है तो भजनानंदी का मतलग है जो खुद भजन में पूरा समय लगा रहे वो कृष्णा से पूरी तरसे जुड़ा हुआ है हरी नाम के द्वारा, हरी कथा के द्वारा, भागवत के द्वारा तो वो है भजनानंदी उसको दुनिया से कुछ लेना देना नहीं है अपने भजन में ही पूरी तरसे वो मस्थ है ऐसे भजनानंदी जब जो है गोशनानंदी बनते हैं जब वो प्रचार करते हैं वो सबसे उत्तम हैं ऐसे भक्तिजानस के ठाकुर्णे सिखाया है तो हम सब को जो है उस तर पे आना पड़ेगा जनम सार्थργ करी तो हमें भजना नंदी के सतर पे आना चीए हममेशा संतुष रहें भक्ति में रहें और फिर दूसरों को हम्भक्ति देए सकाई अब इसका मतलब यह नहीं है कि तकलीब नहीं होगा परिशानी नहीं होगा वो सब होने वाला है क्योंकि हम बहुत इक जगत में हैं पर हुम उससे ज्यादा विच्छित नहीं होते हुए हम अपना पूरा मन कृष्णा पर केंद्रित रखें और जो है कृष्णा के भक्ति कर सकें तो प्रोपात बता रहे हैं कि यह जो हरे कृष्णा महामत्र है वो यह विशेश रूप से जो हमारे मन रूपी आइना पे जो धूल लगा हुआ है वो मिटाने के लिए है और प्रोपात बताते हैं कि हमारा यह जो धूल है वो काफी समय से लगा हुआ है तो उसके लिए हमें ह तो धूल है वो निकल सकता है तो प्रवपत बता रहे हैं कि जैसे ही पाइने में से धूल हड़ जाता है तो हम अपनी परशाई देख सकते हैं उसी प्रकार से हम समझ पाएंगे कि हम आत्मा है तो देखे ये सरल चीज लगता है हमें लगता है कि हमें तो मालूम है हमने सुना ह जितना ध्यान पूरवक हम जब करेंगे उतना ध्यान पूरवक जब करने से यह धूली हचता रहेगा हमारे जीवन नो जल्दी ही हम यह समझ पाएंगे कि हम आत्मा हैं और आत्मा के स्तर पर सब्सक्रारी कने शथ करेंगे तो यहां पर प्रवपाद अभी जब प्रवचन दे रहे हैं, तो एक शराबी जो है वहां पर आ जाता है, तो प्रवपाद देखिए, अभी प्रवचन दे रहे हैं, अब प्रवचन के बीच में शराबी आ रहा है, मतलब कितना disturbance हो सकता है, कितना जो है, लोग का मन ये जो है, डिश्टर्ब हो सकता है इस situation में प्रभपात क्या बोलते हैं सबसा पहला शब बोलते हैं प्रभपात don't be disturbed sit down we are talking seriously प्रभपात बोलते कि हम लोग बहुत जरूरी चीज़ बात कर रहे हैं अब यह शराबी आ गया है और उससे आप लोग विचलित मत होई है को डिश्टर्ब मत हो रही है तो यहां पर फिर प्रभपात प्रभशन स्टार्ट कर देते हैं लेना कि आपने पहले क्या किया है उसको कुछ मतलब नहीं है अभी आप प्रिश्ण भक्ति में जुड़िए ज उससे कुछ लेना देना नहीं है अभी आप प्रिश्ण भक्ति कर सकते हैं और पूरी तरसे अपना जीवन शुड़ कर सकते हैं प्रभपात बोलते हैं इसके उपर मैं आपको कहानी बताता हूं कि हमारा स्वभाव कैसा रहता है हमने सब सुना हुआ है जो हम लोग बोलते है कहावद चोर चोरी से जाए पर हेरा फेरी से ना जाए तो प्रभपाद इसका पूरा विस्तार पूरवग बताते हैं कि कैसे एक चोर था जो तीर स्थान पे जाता है तो सब लोगों का समान चुराने लगता है फिर बोलते हैं आरे मैं कैसे चोरी कर सकता हूं मैं तो तीर स् सब्वाbench धरना यह जो हुड़ña भेग यह किसा क्षेट अधुए तो प्रहोफात क्रिश्ण साथि Tesun perseverion में vy्धारा nutr tes कि kotakland यह जो हमारी आधतें लगना आसान नहीं है प्र॥पाद बोले लेकिन और प्र॥श्ण बहुत जल्दी ही शुद्ध हो जाएगा तो देखिए प्रवपाद जब ये चीज़ बोल रहे थे किन लोगों को बोल रहे थे हिप्पीयों को जो सब ड्रग्स पीने वाले हैं और कई सालों से ड्रग्स पी रहें और भविश्य में भी हो सकता है ड्रग्स पीते रहेंगे और प्रवपात का पूरी तरसे श्रद्धा था कि भगवान ने बोला है अगर कोई भक्ति से जुड़ जाएगा तो वो धीरे धीरे शुद्धिकरन हो जाएगा और वास्तेविक ऐ इसा हुआ भी और ऐसे ही हिप्पी लोगों ने पूरे विश्व भर में इसकौन की स्थापना की तो जब हम भारतिय सुन रहे हैं और हो सकता है हम सब भारतियों में भी जो है कुछ गलत आदते हो या हमारे में कुछ कमियां हो या हमारे अनर्थ होने के कारण हम बार-बार तो हमें श्रद्धा रखना चाहिए कि हमें पूरी तीवरता से भक्ति करते रहने चाहिए और भगवान से प्रात्ना करते रहना जैसे बताते हैं आचारेगंड कृष्णा चाहें तो एक दिन में हमारे अनर्थ निकाल सकते हैं और कृष्णा नहीं चाहें तो 40-50 साल हमें अनर्थ के साथ संगर्ष कराते रहेंगे तो पूरी कृष्णा के उपर है हम अपने साधना के बल पे पूरे अनर्थ निक्रती नहीं कर सकते हैं अनर्थ निक्रती तब होगा जब भगवान हम पे प्रसन होगे और भगवान कभी भी प्रसन हो सकते हैं और भगवान अगर य एक चीज है कि हम भक्ति नहीं छोड़ा सोला माला करन नहीं छोड़े भक्तों का संग नहीं छोड़े तो यह जो है अवश्य हमें करते रहना चाहिए अब यह शराभी प्रवपात का प्रवचन चल रहा है इस लोग बोल दिया शिप्रम भवति धर्मात्मा की भई जो है आप शुद्धिकरन हो जाएगा आपके कुछ भी अनर्थ होंगें तो लेकिन जुड़े रही है वापस आजाता है और अबी जो है तो यह करते हुए प्रवपात जो है हसने लगते हैं और बोलते हैं जब यह जा रहा होता है प्रवपात उसको धनेवाद बोलते हैं और फिर प्रभपाद बोलते हैं देखो ये विक्ति को देखो शराब के नशे में और जो प्रवचन सुन रहे थे तो बोले लेकिन उसमें भी देखो कितना सेवा भाव है शराब के नशे में फिर भी उसको लगा मुझे सेवा करना चाहिए यहां पर लोग श्रवन प्रवपा जो थे, वो हमेशा शांत रहते थे, वो कभी भी ज़्यादा बिचलित नहीं होते थे, कोई शराबी आजाए या कोई ऐसे लोग आजाएं, और वो कभी किसी से ज़्यादा भाइबीत भी नहीं होते थे, वो हमेशा जो है, कथा बताते रहते थे, और वो बोलते रह तो वो भी पुरा सादू बन सकता है कि अभी प्रवपाद जो सुनने वाले हिपी लोग थे वो लोग बस उन्होंने कुछ ही समय हुआ था उनको आए हुए पर प्रवपाद उनको बोल रहे हैं कि आप उसब भी को dedicated preachers बनना चाहिए Krishna consciousness में मतलब सबको प्रचारक बनना चाहिए मतलब अज़ देखे लिलामरित पढ़ने का एक चीज है हमें प्रवपाद का मन क्या है वो समझ में आ सकता है जैसे बोलते हैं एक बार आफरीका में थे प्रवपाद तो प्रवपाद का कुरता धूती चदर पु तो प्रवपाद को उनको समझाना पड़ा कि गुरू का चीज नहीं चुराना चाहिए और गुरू का चीज नहीं लेना चाहिए और अगर आपको चुराना है तो गुरू का जो मूड है उनकी जो मानसिक सोच है वो चुराओ तो अभी यहां पे देखे प्रवपाद अपने मानसिक जो चीज है वो बता रहे हैं नए-ने लोग हैं, ड्रक पीने वाले लड़के हैं पर उनको क्या बोल रहा हैं आपको परचारक बनना चीजे तो उनके मुकाबले में हर बारतिय से परोपाद क्या कुछ चाहते थे कि वह पूरा प्रचारक बने क्रिश्ण भक्ति का जितनी शंता हो कैसे न कैसे लोगों को जोड़े क्रिश्ण भक्ति से और जैसे मैं बता रहा था कि जब तक रादा कुछनाद मंदिर लॉकडाून से पहले अच्छे से पूरा चल रहा था सब हो रहा था तो तो हम लोगों को जादा कुछ नहीं करना था, सिर्फ लोगों को मंदिर में लाना था, प्रेड़ना में, संडे फीष्ट में, तो कोई ना कोई यात्रा जा रहा है, उसमें जोड़ दो, तो लोग अपने आप प्रेरित हो जाते थे, तो अभी वो चीज़ नहीं है, तो कम से कम हमारा ये भागवत्त महजपा है, तो जो डिवोटीज हैं, नहीं लोग हैं, अगर उनको इसमें भी जोड़ते रहेंगे, तो वो हरी कथा सुन सुन के उनका शुद्धिकरण होगा और भक्ति में आगए प्रगति करेंगा, तो प्रहपाद जो है, बता रहे हैं कि गीता में कृष्ण भक्ति चाहिए और उसके लिए हमें प्रचारक चाहिए, तो प्रहपाद अभी अपने प्रवचन में आगे कंटीनू करते हुए बोलते हैं, कि पूरे लोग सफर कर रहे हैं, क्यों सफर कर रहे हैं पुरी दुनिया में, कृष्ण भक्ति नहीं, तो इसलिए हम सब आपको जो है पूरी दुनिया के कल्यान के लिए प्रचार करना चाहिए, तो प्रवपात बोलते हैं, देखो यहां चैतने महापरो का मैंने तस्वीर लगाया है, तो चैतने महापरो बोले, कि मेरे आग्या से आप लोग गूरू बन जाओ, और पूरी दुनिया में सकता है, अपना स्टोर फ्रेंट आ गया, प्रवपात अपना जगह था, पर यह नहीं समझना चाहिए कि प्रचार इतना आसान था, वहां पर प्रवपात को बहुत सारे मुश्किले जहननी पड़ी, अब यहां पर एक तो हमने सुना, बाहर कितना आवाज आ रहा था, बच् अपनी, तो प्रवपात भी तुम डिस्टर्ब ना चैना जगारे हो, तो प्रवपात भीना उन्हीं समय दिया है, प्रवचेननतों को माद में प्रशन उत्तर होगा, तो उधर कि लोग जो है, उनको भी थोड़ा लगा रही, यह ऻगा ना चाहता है, क्यों नहीं बोल रहा ह करके तो फिर प्रवपाद बोले मैंने अभी अभी अपना प्रवचन समाप्त नहीं किया है जब मैं समाप्त करूँगा उसके बाद आप लोग जो है प्रशन पूछ सकते हैं करके तो मतलब प्रवपाद ऐसे लोगों के साथ चर्चा कर रहे थे जो बिल्कुल ही अनकंट्रोल प्रवपाद किरतन में सबको इन्वाल कर लिया तो नौ बज़े तक प्रोग्राम हुआ उसके बाद एक लड़का आया एक सेब लेकर आया और चाकू लेकर आया और एक वाटी लेकर आया तो प्रवपाद ने उनके सब के सामने देखा कितने लोग हैं और एक ही सेब का प्रवपाद ने प्रवचन और प्रवचन और प्रसाद देना चाहते हैं तो बहले ही प्रसाद में एक एपल का छोटा तुकड़ा ही कुण ना हो पर प्रवपाद वो देते थे लोगों को तो देखे प्रसाद कितना महत्वपून है हमें समझना चाहिए इससे समझ में आ रहा है और फिर वहाँ पर जो है कैसे और लीला हुआ वो हम आगे चर्चा करेंगे तो अभी यहीं पर हम लीलामृत को विराम करते है जिसके बागे जो हम शिमत भागवतम में आ जाते हैं शिमत भागवतम यहने हमने कल सुना कि चैतने महापुरू की कृपाद से अगर हमारे किष्णा महामंत्र जब करें तो राजनेतिक चीजों में हमें पढ़ने की आवशक्ता नहीं है और बिना राजनेतिक चीजों में पूरी तरह से आधिहात्मा का फाइदा उठा सकते हैं कितन करके नहीं तो कल्यूग का प्रभाव उतना शक्तिशाली है जो हैं सब लोग उससे प्रभावित होते जा रहे हैं कल्यूग मतलब जगडा करना तो हर जगा जगडा होते जा रहा है तो ये जगडा नहीं होने दे जो साधू गंड थे वो सोचे कि हम लोग वेना को जाके समझाते हैं अब वेना को जब समझाने की बात आ रही है तो ध्यान रखिए ये साधू ऐसे लोग के जो पूरे प्रिथ्वी पे जो शाशन करने वाले राजातों उनको मादगर्शन कर रहे थी तो वो पहले उनके पिता जो है अंगग को मादगर्शन करते थे अब वो ही साधू संत जो है वेना को शिक्षन दे रहे हैं तो अभी आने वाले जो श्लोकों में हम सुनने वाले हैं वो ध्यान रखिए वो शिक्षन ऐसे हैं अगर वो हम शिक्षन अच्छे से समझ लें हम के से राज्य कैसे करना है और पुरे प्रित्वी पे लोगों का कल्यान कैसे करना है वो भले ही एक व्यक्ति हो या पुरा का पुरा राज्य हो पुरा प्रित्वी का उन सब का कल्यान कैसे हो सकता है वो बताना भी शुरुवात करेंगे तो वो 14 से 22 लोकों में है तो अगर हम भागवतम का कोई भी भाग लें और उसको अच्छे से समझें तो हम समझ सकते हैं कि शुद्भक्ति और पूरा ज्यान इसमें दिया गया है एक माताजी थी लेडी उसने देखा कि जो शिष्या है वो प्रहुपात को अमेरिका में गुरू के जैसे भगवान के जैसे उनकी पूझा कर रहा है तो उसको थोड़ा अलग लगा और बोले अरे ये क्या हो रहा है यहां तो यह लोग सब आपको भगवान के जैसे पूझ रहे हैं तो प्रोपात बोले ये लोग मुझे भगवान के जैसे पूझ रहे हैं और मैं अपने गुरु को भगवान के जैसे पूझता हूँ और ये परंपरा है प्रोपात बोले तो प्रोपत बताना चाहते थे कि ऐसा नहीं है कि मैं सिर्फ भगवान बनके मैं स्विकार कर रहा हूँ उनका करता भी है मुझे भगवान समझ के पूझना लेकिन मैं भी अपने गुरु को भगवान समझ के पूझता हूँ जिसके कारण मेरे में इतनी आध्यात्मिक सेवा करने की इच्छा बनी रहती है करके तो एक भगवाईवर्त पुरान में आता है जहां गंगा माता पृष्णा भगवान से वारतालाब कर रही है बात कर रही है तो संस्कृत के सब श्लोग भी हैं पर हम उसमें नहीं जाएंगे मैं सिर्फ भगवाईवर्त पुरान में से आप लोग को उसका अनुवाद बता रहा हूँ तो गंगा माता बोलती है कि अरे आप चले जाओगे तो लिला समाप करके क्योंकि जब कृष्णा भगवान को लिला समापती करने वाले थे तब गंगा माता के पूछती है कि मेरा क्या होगा आप तो चले जाएंगे तो कृष्णा भगवान गंगा माता को बोलते हैं आप चिंता मत करिये क्योंकि उसको लग रहा था कि अभी कल्यूप्रारम होने वाला है तो सब लोग भर-भर के पाप करेंगे और वो पाप मेरे में छोड़के जाएंगे तो मेरा शुद्धी करण कैसे होगा तो कृष्णा भगवान माता गंगा को बोलते हैं जब भी कोई भक्त नाम जब कर रहा है जब भी कोई भक्त भागवत कता कर रहा है और जब भी कोई भक्त आप में आके स्नान करेगा तो आपका शुद्धी करण हो जाएगा पाप से तो देखे जब हम भागवतम कर रहे हैं शायद हमें मालूम भी नहीं है ये तो एक चीज मैंने आपको भ्रह्मा वैवर को पुरान से बता दिया ऐसे हजारों चीज़ें हैं जिसका कल्यान हो रहा है जस एक जगा पर बैठके भागवतम बोलने और सुनने से तो यहां पर वनन आ रहा है कि कृष्ण भगवान ने फिर गंगा माता को बोला कि आप पांच हजार साल तक रहिएगा उसके बाद लुप्त हो जाईएगा क्योंकि उसके बाद पाप और बढ़ जाएगा और फिर बोलते हैं कि दस जार साल तक जो है भी 500 साल हो चुका है कल्यूप का तो जो है 500 साल हो गया है चैतने महापरू को आके लेकिन अप से जैसे परहुपात ने बताया दस जार साल तक जो है प्रशार रहेगा मेरी किताबे रहेंगी और इसकॉन रहेगा तो दसजार साल बोलते हैं ये जो है गोल्डन पीरेड है उसके बाद घोर कल्यूग पूरी तरह से प्रारम होने वाला है तो उससे पहले जो है भक्तों को प्रवपाद ने बोला कि जो इसकॉन के डिवूटीज हैं उनको ऐसी तीवरता से भक्ती करना चाहिए कि ये ही जीवन में तो अपना जीवन सार्थक करके भगवद्धाम चले जाएं उनको वापस आने की जरत नहीं है तो प्रवपाद अपने परस्नल सर्वंट शुत्यकिर्थी प्रभू उनको पूछा भक्त जो होते हैं और सीधे रहते हैं या तेड़े होते हैं तो शुत्यकिर्थी प्रवपाद ने बोला प्रवपाद भक्त तो सिंपल होते हैं प्रवपाद बोले नहीं भक्त तेड़े ह तो आप सबस्टी में लेकर आया है नहीं तो कोई सीधा साधा व्यक्ती हो या सीधा साधा हो तो वह भकती में सबको फिच नहीं सकता है तो प्रपात खुट बोले कि तोड़ा तीड़ा होना कभी-कभी आवशक है मतलब सिर्फ भक्ति में लोगों को जोबने के लिए तो यहां पे जो है साधू सब इनको बता रहे हैं वेनको निपावर्या निवोदेत येते विज्ञापयम भव आयू श्री बलकिर्तिनाम तव कि आपका वर्धन होगा बढ़ेगा क्या आपका आयू जो जीवन है वो बढ़ेगा श्री एश्वरी आपका बढ़ेगा बल आपके श्री में ताकत बढ़ेगी किर्ति आपका नाम सम्मान बढ़ेगा कब बढ़ेगा ये सब अगर आप हमारे जो हम आपको शिक्षन दे रह सब बढ़ेगा तो जब हम शास्त्र का पालन कर रहे हैं तो हमें समझना चाहिए कि इसके तात्रे में बता रहे हैं कि ये जो सादू थे उनको मालूम था कि राज्ये में सब को कैसे खुश रख सकते हैं, शान्त रख सकते हैं और सब की सम्रिध्धी कैसे बढ़ सकती है तो प्रवपात बोलते हैं अगर हम अपने जीवन में ये सब पालन करें शास्त्रों के जितने भी शिक्षन हैं तो हम शान आत्मिक रूप से भी संतुष्ट और खुश रहेंगे फिर बोलते हैं जो राजा थे उनका कर्तविय बनता था कि ऐसे साध्यों का सुने और बोलते हैं कि पहले के राजा जो है पराशर, व्याक्ते, नारद, देवला, असीत, ये सब साध्यों का सुनते थे तो प्रवपात सपष्ट कर रहे हैं कि उनका कारिय था कि हम जो हैं पुरे विश्व का ध्यान रखें लेकिन विश्व का ध्यान रखने के लिए सबसे महत्वर्पून चीज़ क्या है कि हम साधूँ में की वानी सुने. साधूँ का शिक्षन सुने, शास्त्र का ग्यान समझके उस हिसाब से कारिय करे. रहोपात बोलरहे हैं लेकिन दुर्भागे वर्ष अभी कल्यूप चल रहा है और अभी जो सरकार है वो सास्त्र को नहीं सुनती, शास्त्र का पालन नहीं करती साधूं के ज़्यादा नहीं सुनती इसलिए ना ही प्रजा ना ही सरकार दोनों ही खुश नहीं तो अगर हम कृष्ण भक्ती से अच्छे से जुड़े रहेंगे तो प्रभपाद ने पहले भी बताया हुआ है कि हम हमेशा संतुष रह सकते हैं और क्योंके सरकार और प्रजा अभी भगवान से जुड़ी नहीं है इसलिए वो दुखी है असंतुष्ट है तो अभी बताते हैं कि धर्म का पालन वो बलते हैं जो धर्म का पालन करते हैं अपने शब्दों से, अपने मन से, अपने बुद्धी से और अपने शरीर से तो वो हमेशा जो है दुख और भय से दूर रहते हैं यहां पर श्लोक आ रहा है पंदरवह श्लोक रमाँग में धर्म आ अचिज्यता कुमसाम वान मन काया बुद्धी वान मन काया बुद्धी वान मतलब हमारे वाक, वाक मतलब हमारे शब्द, मन मतलब हमारा मन, काया, काया मतलब हमारा शरीर और बुद्धी मतलब हमारी इंटेलिजन्स तो बुलते हैं अगर हम अपना शब्दों से, अपने शरीर से, अपने मन से और अपनी बुद्धी से धर्म का पालन करेंगे तो विशोक यान कि हमारे जीवन में शोक नहीं रहेगा, विशोक पुरा हतम हो जाएगा और अनतयम, अनतयम शब्दा मतलब है कि हम एक अनन खुशी की प्राप्ति करेंगे और अनतयम का दूसरा शब्द प्रवपाद बोल रहे हैं कि हम मुक्ती की प्राप्ति करेंगे शरीत यागने के बाद, और जब तक इस शरीर में भी हैं तब भी हम मुक्त रहेंगे तो हमें चाहिए कि हम अपने शब्दों से शरीर से अपने मन से अपने बुद्धी से इन चारों चीजों से पूरी तरह से धर्म का पालन करें तो प्रोपाद इसके भौन में बता रहे हैं कि हर धार्मिक विक्ति को जीशिता में बता गया है कि हर ध्रम में यह बता गया है भगवान की पुजा करनी चाहिए और सिर्फ दिखावे के लिए नहीं उनको जो है भक्ति करने चीए अपने शब्दों से, अपने मन से, अपने शरीर से, बुद्धी से, तो बुद्धी सिर्थ दिखावे के लिए नहीं भक्ति करनी है, हमें वास्तेक रूप में जो है, अपने पुरे शरीर मन शब्दों से करना है, जैसे अभी भक्त जपा करते हैं, तो शरी अपने शरीर से मन से भक्ति करने की पोशिश करने तो प्रवपाद बोल रहा है कि हमें अपना पूरा शरीर, मन और शब्द और बुद्धी सब लगाना चाहिए तो प्रवपाद अंत में लिख रहा है इस तात्वरे में कि जनरल पब्लिक विल और अंडे विल अल्स बिकम ग्रैजिव एलिविटर तो कि ये जो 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 सरकार है उनका करतविय ये बनता है कि जितने भी प्रजां में जितने भी लोग रहते हैं उनको जो है इन गुनों से ब प्रप्ति में लग के घीरे-धीरे भक्ति में प्रगति करते हैं अवश्य चर्चा करें अब यहां पे बताए फिर आगे आने वाले श्लोक 두 में फिरिसे वोढेंगे कि भाई हम्में भक्ती करते रहना है और भक्ती करते हुए हम्मे तो पिर वह बोलते हैं कि आपको ऐसे कार्य नहीं करना है जिससे लोगों का अध्यात्मिक जी तो आपका नाश हो जाएगा तो अभी यहां पर मैं आपको बता हूँ कृष्ण भगवान जो है वो दुर्वासमुनी को बोलते हैं जिब दुर्वासमुनी वाइकुंट आ जाते हैं दुर्वासमुनी में इतनी शक्ती थी कि वो अपनी शक्तियों के द्वारा वाइकुंट में तौच गए और जब सुदर्शन चक्रा उनके पीछे चल रहा है तो कृष्ण महवान जो है वो दुर्वासमुनी को बोलते हैं कि ब्रह्मा और शिव मेरे आधीन है इसलिए वो में नहीं बचा सकता है तो बोल रहे हैं कि मैं पुर्शतम भगवान हूं अहम भक्त पराधीनों अहम भक्त पराधीनों मतलब मैं भी अपने भक्तों के वश्म में हूं तो मैं भी आपको शमा नहीं कर सकता हूं लेकिन अगर मेरे भक्त शमा करेंगे तो मैं आपको शमा जाता हूं मैं भी उनके वश में आ जाता हूं तो बोलते हैं मैं तुम्हें नहीं बचाओंगा अगर अम्रीश महराज आपको बचाएंगे तो मैं भी आपको बचाओंगा और वो नहीं बचाएंगे तो मैं भी नहीं बचा सकता तो देखिए जो हम भक्ती कर रहे हैं अगर हम हम शुद्भक्ती की लिए मेहनत करें, शुद्भक्ती की ओर हम अग्रसर रहें, तो ध्यान दखिए, शुद्भक्ती की शक्ती इतनी है, कि साक्षाद भगवान भी जो है, इसके सामने जो है जुग जाते हैं. तो देखे, वर्नन आ रहा है, कि हमें अपना जीवन जो है सरलता पुर्वक बिताना चाहिए. सरलता पुर्वक, क्योंकि सिंपल लाइफ, ये बहुत जरूरी है. अगर हम सिंपल लाइफ नहीं जी रहे हैं, तो हमारे लिए आधियात्मिक तरक्की करना बहुत मुश्किल है. विशेशूप से कई लोग जो है शुआफ की जिंदगी जीते हैं, दिखावे की, तो वो जो है ज़्यादा टिकने वाला नहीं है. तो हमें कोशिश करना चाहिए कि हमें अपना एक सरल जीवन व्यतीत करना चाहिए. तो अगर हम सरल जीवन व्यतीत करेंगे, तो हम जीवन भर भक्ती कर पाएंगे. तो यह बहुत जरूरी प्रिंसिपल है सभी भक्तों के लिए, कि ज़्यादा दिखावे का जीवन व्यतीत ना करेंगे. क्योंकि जितना हम दिखावे का जीवन व्यतीत करते रहेंगे, तो फिर हम वो शोशाइन में अपना समय ज़्यादा से ज़्यादा बरबार कर देंगे, व्यत्त कर देंगे. तो प्रवपाद सोलवेश लोग में बता रहे हैं कि अभी क्या है, जब से ऐसे राजाओं लोगों ने इंद्रभोग करना चालू किया, तो फिर पूरे प्रिच्वी में से राजाओं को हटा दिया, और उसके जगह पे डिमोक्रासी या जन्तंत्र वो लेकर आए. तो प्रवपाद बता रहे हैं, उससे कुछ फरक नहीं पड़ने वाला है. सब लोग इंद्रभोगी करेंगे. जब तक जो है, आप भक्ती नहीं समझेंगे, तो अगर आप राजा को हटा के डिमोक्रासी लाएंगे, उससे समाधान नहीं होने वाला है. तो जितना भी आप राजनेतिक स्तर पे बदलाव करो, जब तक भक्ती का प्रवेश सब जगह नहीं आएगा, तब तक बदलाव नहीं हो सकता. फिर जो है, ये साधू वेनओ को समझाने लगे, राजा को, कि जब राजा पुरी प्रजा को बचाता है, भले ही वो चोड़ डकेत हो, या मंत्रियों से, जो मंत्री चोड़ डकेत हो, उनसे बचाता है, तो फिर वो उनसे टैक्स ले सकता है, आइकर ले सकता है, और फिर उससे अपना जीवन सार्था कर सकता है, और फिर वो जीवन के पस्चाद भी उसका आधिहात्मा जीवन चलता रहेगा. तो उसमें यहाँ पर वनन कर रहे हैं कि मंत्री जो चोड़ डकेत जैसे हो सकते होते हैं, तो उसके उपर भी परोपत बताते हैं, बोलते हैं अगर राजा जो है, पूरी तरह से आधिहात्मा स्तर पे ना हो, तो क्या होता है जो मंत्री होते हैं वो भी चोर डकेत के स्तर पे आ जाते हैं और फिर जितनी भी प्रजा है सब को लूपते रहते हैं तो इसलिए अभी जो है हम देख रहे हैं कि बहुत ज्यादा चोर डकेत बढ़ गए हैं तो वो जो है सरकार में भी है और बाहर भी है इसलिए हम लोग ज्यादा कुछ नहीं कर सकते तो यह शिमत भागतम के प्रवपात बारवे सकंद पहले अध्याय और चालिसवे श्लोक का वर्नन करते हो बोलता है तो यहाँ पे बारवे सकंद में जो सरकार है उसका कल्यूग में क्या होने वाला है तो उसका वर्नन कर रहे है कि जो मलेच्छा है मलेच्छा मतलब प्रहुपात बता रहा है, जो शूद्र से भी निम्न होते हैं, जो मासा हार करते हैं, तो उनको मलेच्छा बोलते हैं, तो बोलते हैं, यह मलेच्छा राजा बनेंगे, और पूरी प्रजा को परिशान करेंगे, और बोलते हैं, इसके कारण सब लोग दुखी और परिशान रहेंगे और बोलते हैं कि जो प्रजा है और राजा है दोनों मलेच्छा के स्तरपे होने वाले तो प्रभपार बता रहे हैं कि कल्यूग में सब लोग शूद्र के स्तरपे हैं कलो शूद्र संभव तो अभी ये राजाओं को और प्रजा को मलेच्छा बोला है लेकिन उनकी जो शुरुवात हो रही है कि किसी में भी ब्रामन के गुन नहीं है शत्रे के गुन नहीं है यहां तक कि कल्यूग में सब शुद्र ही होने वाले हैं तो शुद्र कोन होते हैं जो बाकी तीन वरणों की सेवा करने के लिए एक सिर्फ योगिया है उनकी और को योग्यता नहीं है तो ये लोग जो है बुद्धिमान नहीं होते हैं, ये लोग से सेवा कर सकते हैं और कल्यूग में ऐसी ही लोग रहेंगे जो दूसरों की सेवा करें तो अभी आप देखिए पूरा के पूरे जनसंक्या में सब लोग जॉब करते रहते हैं और जॉब करना मतलब किसी ना किसी के अंडर में काम करना तो ये जो है गुण बताया गया है फिर यहाँ पर दूसरा चीज प्रभपात बता रहे हैं कि जो राजा होते हैं वो जो सही परमानिक रूप से आधियात्मिक राजा थे अगर वो देखते थे कि मिनिश्टर लोग ने गलती की है वो चोरी कर रहे हैं और गलत कारे कर रहे हैं तो या तो उनको उसी वक्त पद्वी में से निकाल देते थे या तो कई बार माड डालते थे ये राजा की शक्ति थो जैसे हमने कई दिन पहले सुना प्रवपाद बोलते हैं कश्मीर में सो साल पहले ऐसे राजा थे कि अगर कोई चोरी करते वे पकड़ा गया तो सिधा उसके हाथ काड़ देते हैं तो उसके डर के मारे कोई चोरी तो नहीं करता था यहां तक कि किसी का समान पड़ा रहता था गिर जाता था तो कोई उठाता भी नहीं था क्योंको मावलूम है इतना डंड मिलने वाला तो यहां बोल रहे हैं कि अगर मंत्री गलत कारिये करते हैं तो उसको यह तो नहोकरी से निकाल देते थे यह तो उनको मार भी दाल सकते थे तो इसके कारण जो है कोई भी मंतरी गलत कारिया नहीं करते तो ये जो है एक आधिहात्मिक राजा होने का ये इसका प्रभाव है और जितने भी उनके अंडर में रहते थे सब कुछ रहते थे तो फिर अभी आगे बता रहे है साधू अंग महराज को कि उनको राजा को पुन्यवान होना चाहिए और उनको पूरे के पूरे आठ जो चार वर्न और चार आश्रम है ये इन आठों चीजों का ध्यान रखना चाहिए जिससे लोग भक्ती कर सके और आगे बढ़ सके तो प्रहपाद विष्णु पूरान में से बता रहे है कि विष्णु पूरान में बताया गया है कि ये चार वर्न है ब्राह्मन, शत्रिय, वैश्य, शुद्र और चार आश्रम है प्रह्मचरी, ग्रहस्ता, वानप्रस्ता और सनियासी तो वर्न मतलब ब्राह्मन हमें मालूम और वाईश्या मतलब जो लेंदेन करते हैं और शुद्र जो बाकी तीनों की सेवा करते हैं आश्रम में भ्रमचरिय जो पहले 25 साल होते हैं उसके बाद विवा करते हैं तो गरस्त बनते हैं और फिर 50 साल होते ही वो वानप्रस्त ले लेते हैं और फिर जो है अंतिम में उसका स धर चाहर आश्नामों का वर्णा है तो बुलते हैं अगर यह चाहर वर्ण और आश्रम पूरी तरह से आलन करें तब आध्यात्म के ओर प्रगति कर सकते हैं तो आध्यात्मे के और प्रगति करना मुश्किल है एक प्रभुपात के शिष्षत है कारति के अप्रभु तो जब वो अपनी माता से मिलने गए प्यूंकि उनका अंतिम समय चल रहा था कारति के अप्रभु की माता का तो उनकी माता जो है जाधा अध्यात्मा की ओर आकर्षिद नहीं थी तो उनको इतना जाधा शद्धा भी नहीं था कृष्णा भक्ति की ओर तो बस शरीर त्याग नहीं वाली थी तो उसने अपने बेटे कार्थिके को पूछा कि भाईया तुम तो इतनी भक्ती-भक्ती करते रहते हो, तो क्या क्रिश्णा यहाँ पे है क्या अभी जब मैं शरीर्ट याग रही है? तो वो फॉर्णर थे, उन्होंने अंग्रेजी में बोला, क्रिश्णा is here now, ऐसे करके प्रश्ण पूछी और शरीर्ट याग दिया, तो कार्ती के प्रभु ने जाके ये चीज प्रभुपाद को बोला, कि मेरी माता ने ये प्रश्ण पूछा, कि अरे क्रिश्णा है क्या? और ऐसा बोलते वे उसने शरीर्ट याग दिया, तो प्रभुपाद बोले, क्योंकि तुम भक्ती कर रहे हो, तो तुमारे भक्ती करने से जो है, ये इतना उनको भी लाब हुआ, और उन्होंने भले ही किसी भी कारण वर क्रिश्णा का नाम उच्चारण किया, और उन्होंने शरीर्ट याग दिया, तो देखिए, क्रिश्णा भक्ती कितना शक्तिशाली है, अगर कोई हमारे परिवार वाले संद्ध से क्रिश्णा भक्ती में नहीं भी जुड़े हुए है, लेकिन हमारे क्रिश्णा भक्ती करने से, वो किसी तरीके से जुड़ सकते हैं और उनका भी आध्यात्मिक कलियान हो सकता है फिर यहां पर बताया गया है अठारवेश लोग में कि कैसे लोग जो है सेकलरिजम के नाम पर यह बोलते हैं कि हमारा कुछ भी आध्यात्म से लेना देना नहीं है हम कोई भी धर्म को पालन नहीं करते हैं तो प्रपात फिर से बोल रहा है इसलिए जो है नाहीं सरकार खुश है और नाहीं प्रजा खुश है तो जब आप सेकलिवर शब्द बोलोगे सेकलिवर का मतलब है कि हम कोई भी धर्म को प्रोटसाहन नहीं देते हैं तो उसके कारण जो है सब लोग डुखी रहते हैं तो उन्हें से शलोक में आ रहा है तस्यराजन महा भागा भगवान भूत भावना पतुषिस्टि विस्वात्मा इश्कतो नीज़ शाशने तो अभी जो है भगवान को तीन नाम से संबोधित किया गया है भगवान जो कुनक विश्वा आत्मा विश्वा आत्मा मतलब पूरे विश्वा के आत्मा है परमात्मा के रूप में पूरे विश्वा में वो निवास करते हैं तो बोलते हैं जब उनकी पूजा होती है तब सब लोग संतुष होता है तो ध्यान रखें यह जो सिक्षन दे रहे हैं वेना को व हर जीव संतुष्ट होगा तो ये सब चीज जो है एक राजा को समझना चाहिए और राजा नहीं तो कम सम प्रजा में जो लोग हैं वो समझना हुए चाहिए तो प्रभपाद देखे एक ही तात्परे में एक ही चीज दो-दो बार बोल रहे हैं तो कभी-कभी हमें लगता है मै प्रवचन देता रहता हूं कि जो है मुझे कुछ चीज रिपीट नहीं करना चाहिए अगर मैं रिपीट करता रहूँगा तो मुझे लगता है कि अरे लोगों को लगेगा मैंने सुना हुआ है ये प्रभुजी वापस से बता रहे हैं पर प्रभपाद ऐसा नहीं है कि एक अध्याय में बोला फिर पांच-छे अध्याय के बाद बोल रहे हैं या दूसरे केंटो में जो बोला था फिर वो फोर्थ केंटो में रिपीट कर रहे हैं नहीं एक ही तात्परे में परभपाद एक ही चीज दो बार बोलते हैं क्यों दो बार बोलते हैं परभपाद ने गी याद रहेगा तो हमें जोग होत अच्छे लगते हैं क्यों कि उसमें थोड़ी इंद्रतिप्ति होती है हसते हैं हम लोग तो कल्यू का बुद्धी ऐसा है कि हम जोग याद रखेंगे पर भागवत के श्लोक नहीं भागवत के शिक्षर नहीं तो प्रहुपाद ने स्पश बत वो खुश रह सकती है तो खुश रहने के लिए भक्ति से जुड़ना बहुत जरूरी है सरकार जुड़ेगी सरकार खुश हो जाएगी प्रजात जुड़ेंगे प्रजा खुश हो जाएगी फिर प्रपाद वही चीज़ वापस से बताते हैं कि भक्ति में में जुड़ना ज चाहिए हमारे जीवन में जो है सोला माला चलना चाहिए तो देखिए मैं जैसे बताता था कि यह हमने भागवत्म तो मार्श महिने से चालू किया और प्रवचन मैंने काफी सुना हुआ उसमें वो बता रहे थे कि ब्रह्मा मूरत में जब करने वाले बहुत कम मिलते हैं 25 प्रतिशद लोग इसकॉरं के अंदर मतलिए इसकॉरं में जैसे सोला माला करने हैं उसमें से सरा हो सकता है 5% लूग है तो आपको समझ में आ जाएगा कि वास्तविक सही है कभी कथा में भले ही 40-50 लोग आ जाएंगे लेकिन सुबो को जपा में 5-6 के बीच में सिरफ चार लोग पहुंचते हैं और वो फिक्ष्ट लोग हैं चार लोग जो पहुंचते हैं जो लोग जपा में आते हैं उनको मालूम है कोन चार लोग है जो पहुंचते हैं तो देखे, जो प्रहुपाद ने बताया, तब करना है, तो सुबह ब्रह्मो मूरत में जब करना है, तो कल्यूग में किसी का शक्ती नहीं है तब करने का दिए, बहुत कम लोग तब कर पाते हैं, तो धब करना है, ताथ करना है, पांच से साथ में ब्रह्मो मूरत में जब करन प्रवपाद ने बताया है, गीता में लिखा है, हम लोग आगे चर्चा करेंगे, तो प्रवपाद यहाँ 19 स्लोक में आगे बता रहे हैं कि गीता में बताया गया है, शर्नागत हो जाओ, कृष्ण भगवान बता रहे हैं, और अभी ना सरकार, ना प्रजा, शर्नागत हो रही तो नहीं को जीवन का उदेश है? इंदरभोग करना और उनको लग रहा है इसीぎ से हम खुश होंगे पर यह सबसी गलत धारणा है पूरे के पूरे देश में और विश्वभर में कि हम इंदरभोग से हुश होंगे हम इंदरभोग के लिए बने ही नहीं है हम बने हैं सिर्फ भगवान की सेवा के लिए और अगर हम भक्ति से जुडते हैं तब हम अपने जीवन में जो है रगती कर सकते हैं प्रवपा लिक्षाथ है this is every possibility of real life and prosperity both in this world and next मतलब अगर हम भक्ति से जुड जाते हैं तो हम इस जीवन में हमारा कल्यान होगा और इस जीवन के पस्चात मतलब अगले जीवन में भी हमारा कल्यान होगा ऐसे करके प्रवपात बता रहे हैं तो हम लोग भागवतम का यहीं पर विराम देंगे और क्योंकि हमारे पर समय की फाबंदी है तो हम आप लोगो अभी जरनी होम और उसमें लेके जाता है तो बताया जाता है कि जो कई लोग होस्टल में रहते हैं तो होस्टल में रहने वाले को मालूम है एक होस्टल के एक कमरे में तीन चार लड़के साथ में रहते हैं कभी-कभी तो जब कोई नया लड़का आता है तो वो देखता है इन दो लड़कों में और रह रहे हैं तीन लड़के अगर फुल मिलाके हैं तो दो में से देखता है कि अच्छा कोन है बुरा कोन है, इसके अच्छी आदते हैं, इसकी बुरी आदते हैं, अगर वोँ देखेगा एक लटका जो है, काखी देर तक पढ़ाई कर रहा है, पूरा टाइम समय पढ़ाई में डाल रहा है और जिसमें है, और दूसरा स्मोकिंग कर रहा है, सिगरेट पर्मात्मा दूसरा हमारा मन तो अभी हमें आत्मा के रूप में देखना है । जो परमात्मा के रूप में है, भक्ति का या जो हमारा मन बोल रहा है, तो मन हमेशा आपको उल्टा ही सिखाएगा, गलत चीज भी सिखाएगा, तो ये मन का जो है रूप है, तो हमें उससे प्रभावित नहीं होना चाहिए, और भक्ति में आगे प्रचति करना चाहिए. तो कल तक हमने जो है 24 वे श्लोक तक हमने सुना आज हम 25 वे श्लोक में चर्चा करते हैं ब्रह्मसमीटा का यह हमने 25 वे श्लोक हमने चर्चा किया है तो 25 वे श्लोक में बोलना है कि सूरिय जो है सभी जितने भी प्लैनेट्स है जितने भी लोक है उस सब के राजा माने जाते हैं लेकिन यह सूरिय जो है वो भगवान के आँखों के समान है और प्रिश्ण भगवान के निद्देशन के द्वारा जो है वो पूरे विश्व का भ्रमन कर रहे है अर्था सूरज को हम मानते हैं कि सूरज के कारण बाकी सब लोकों में रोश्नी है और उसके कारण जो है जीवन चल रहा है लेकिन जो सूरज है वो स्वेम भगवान क्रिश्ण के आधीन है ये ब्रह्मा जी बोल रहे है इसलिए हमें क्रिश्ण को प्रणाम करना चीए उनकी भक्ती करनी चीए दे पर्चिस्वा श्लोक था फिर 26 श्लोक में आ रहे है तो बोल रहे हैं कि जो भी अच्छे गुण है ये जो शास्त्र है तपस्या है यहांते कि ये सब जीव है और ब्रह्मा से लेके चीटी तक सबकी उत्पत्ती कहां से हुई है भगवान गोविंद से तो क्रिश्ण भगवान सभी चीजों के स्तोत्र है इसलिए हमेशा उनकी भक्ति करनी है उनका श्रवन करनी है तो अभी हम यहां रादनाथ महराज का देख रहे हैं कि रादनाथ महराज जो है बॉन महराज के आश्रम में है और वहाँ पे उनको जो है कथा उनको रहने के लिए बोला गया था क्योंकि एक महिना उनको आराम के लिए बताया गया था, उनको टाइपोड हो गया था, तो अभी एक चीज़ ध्यान डखेगा अपसा भक्तगर्ण, कि जब हम हरीकथा सुन रहे हैं, आपको लग रहा हो कि हम लोग रोज हरीकथा सुनते रहते हैं, पर ये हरीकथा इतना पून है कि भगवान जब स्वयम प्रकट होते हैं इस प्रित्वी पे, तो भगवान अपनी खुद की लीलाओं से बताते हैं कि कैसे मैं स्वयम, भले मैं पून पूर्शत्म भगवान हूं, मैं सब कारियों के साथ जब भगवान की हरीकथा सुनता हूं, या उनके भक्तों क भबी हरीकथा सुनताै बहरे आप प्रिश्न भगवान ले लीजे इन सभी भगवान जब भी अव्द्रित हुए है तो भगवान ने अलग-अलग कारियों के साथ हमे सपस्ट बताया है कि भगवान स्वयम कैसे हरीकथा की तरफ आकरशित होते हैं तो बताज़ जब मेत्रे रि पकशण वहन works भल्म करते हैं गार्म्ण करते वह उनसे कर लेते हैं। ओंसरी जतना था 67 कैनल तोध कम अधर कर लेता है। तो वो हरी को भी आक्रिशित करता है और देखिए कृष्ण भगवान भी बैठे हुए वो भी सुन रहा है तो अच्छा मैंने एक चीज नहीं बताया जब मैंने गंगा और कृष्ण भगवान के वारतलाप के बार में चर्चा किया तो गंगा माता ये पूछती है कि मेरा शुद्धी करण तो हो जाएगा क्योंके भगवान भागवत करेंगे, कथा करेंगे, स्नान करेंगे, जब करेंगे पर भगवान खृष्ण गंगा माता को बताते हैं कि क्योंके वो सारे भगवान मेरे से जुड़े हुए हैं तो मैं स्वयम उन सभी भक्तों का पूरी तरह से शुद्धी करण करूँ तो यह है हरीकथा की शक्ति कि जो भी इससे जुड़ेगा उसका शुद्धी करण हो जाएगा तो भगवान कृष्णा स्वयम मैंतरी रिशी के सामने बैठ के हरीकथा सुन रहे हैं जब लव और करते हैं जैसे उनको वालमेकीन ने सिखाया था तो पूरी की पूरी जो है योध्या का राज्य उनके तरफ आकरशित हो जाता है और जब महल में प्रवेश करते हैं तो जितने मंतरी और जितने दूसरे सब थे राजा वह भी आकरशित हो जाते हैं यहां तक कि स्वेम राम भागवाण की कत् समय बता जाता है दोनों के आखों से इतनी अश्लू भैती दे शो क है जो समय प्रिंटिंग नहीं होता था 500 साल पहले इंक से लिखते थे तो वो जो है वो भी धुल जाता था तो चैतने महाप्रू बताया जाता है प्रगाद महाराज का दुरू महाराज का कथा कई बार सुनते रहती थे कई बार सुनते रहती थे तो हम देख रहे हैं कृष्णा भगवान भगवान राम और चैतने महाप्रू के जीवन से भी हमें स्वश्च मालम चलता है कि कैसे वो हरीकथा की तरफ आकरशित है तो हमें भी थोड़ा समय देखके हमेशा हरीकथा सुनते रहना है क्योंकि हरीकथा से जुड़ने से हमारा जीवन सार्थक हो जाएगा हो सकता है मैं आपसे पहले शरीवन सार्थक किया है और जीवन सार्थक करने के लिए भागवत्म श्रवन करना बहुत जरूरी है और प्रभपाद ने अपने जो सेकरेटरी थे उस वक्ड़नजय प्रभू उनको बुलाया और बुलाया कि ये माता जी कैंसर से पीडित है वो वील्चेर में रहेगी पर आपकी जिम्मदारी है कि रोज जब भागवत्म कथा हो तो उनको लेकर आईए और भागवत्म सुनाईए तो प्रभूपाद के मन में स्पश्ट था कि अगर हम भागवत्म स्रवन करेंगे तो उससे हमारा जीवन सार्तक होगा तो हमारे जीवन में बाकी कुछ भी आने जीजिए लेकिन हमारे जीवन में स्रवन जो है हरीकथा का वो नित्य रूख से चलते रहना चाहिए वो कभी छूटन नहीं चाहिए तो रादानाथ महाराज बताते हैं कि मैं और असीम जो हैं बॉन महाराज से मिलते थे और सुबो सुबो और उसके बाद मैं जैसी दुपेर हो जाता था तो आठ बजे से दुपेर के दुपेर तक जो है मैं मंदिरों में दर्शन के लिए जाता था तो मैं कृष्णाज बाबाजी महाराज को जो है हमेशा देखता रहता था वो जमीन पे बैढ़ के एकदम भक्तिमाय रूप से भजन करते रहते थे और मैं भी उनके साथ बैढ़ जाता था तो महाराज बोलते हैं कि उनके आखों मैंसे एक आध्यात्मिक जो है आध्यात्मिक शक्ती मुझे दिखती थी और वो कई बार भजन करते समय जो है अपने आशूं को आने से रोकते थे मतलब वो इतने भाव के स्तर पे थे कि भजन करते करते उनके आखों में से आशू निकलते थे और फिर बोलते हैं कि वो ब्रिदंग बजाते थे उनका आवाज जो है बहुत जादा मधूर नहीं था सरल था लेकिन पूरा भक्ती भाव से था और जब भी मैं सुनता था वो पूरा मेरे हिर्दे में प्रवेश करता तो देखे धीरे-धीरे महराज जो है हम सब को एक चीज़ बताना चाहते हैं कि कैसे हमारा अध्यात्मा जीवन में हमारे पास कोई गुण हो नहों जादा रूप से पर हमें भक्ती भाव से हर कारिय करना थी तो भगवान जो है भक्ती के तरफ ज्यादा अकर्शित होते हैं अगर आप गीता के नवगे अध्या के 26 विश्लोग को देखेंगे तो उसमें दो बार भक्ती शब का प्रयोगा है पत्रम पुलम पुश्पम फलम तो हैं यूमें भक्ता अपरेचती तद हम भक्ती उर्थ तक तो भक्ती भाव से जब हम करते हैं तो भगवान पर संद्धा तो बता रहे हैं कि साड़े चार बजे रोज मंगलार्ती होता था और कृष्णात बाबाजी को मंगलार्ती गाने के लिए सब बोलते थे तो यह जो सुबो सुबो का मंगलार्ती होता था वो ऐसा जोड़दार किर्थन में बदल जाता था और बाबाजी जो है वो एपना छोटा सा ऐसे तो कद में छोटे थे बूड़े थे लेकिन वो ऐसा किर्थन करते थे जो है सब लोग बहुत साइत हो जाते थे करते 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 और ऐसा करते हुए पूरे के पूरे जो साधू लोग और जितने भर्मचारी थे वो सब लोग जो हैं ऐसे उट्साइट हो जाते थे मतलब यहां पर महराज लिख रहे हैं कि दे वर इलेक्रिफाइड और वुड गो वाइल्ड विद ब्लिस पूरी दर से पागल हो जाते थे आनंद में ऐसे जबरतस्त किर्तन होता था तो बोलते हैं कृष्णा स्कविराज गुष्वामी सब्तर साल के थे लेकिन सब्तर साल के में वो एक ऐसे ज्वाला मुखी के समान थे जो ज्वाला मुखी रुकने का नाम ही नहीं लेती थे और ऐसा वो भजन करते थे ऐसा किर्थन करते थे सब लोग उHNसे साहीत हो जाते थे सब्सक्राइब गुण जो बिल्कुल ऐसे शुद्ध भक्ती में ऐसे प्रेड़ना करते थे यहां जैसे वनन कर रहे हैं यह ज्वालमुखी के समान है तो वही संग होने के कारण जब वह 20 साल के थे और अभी 70 साल हुआ है उनको तो 50 साल में उन्होंने भी वही गुण सीखे है और ज्वालमुखी के तरह उन्होंने भी हरी नाम, हरी कथा, हरी किर्तन सभी भक्तों में बाता है तो बोलते हैं बाबाजी जो है कभी भी जब करना रोकते नहीं थे तो यहां तक कि महारज बोल रहे हैं कि मुझे एक बार जुलाब लग गया था और पूरी रात जो है मैं बार बार जो है जुलाब के लिए जा रहा था और पूरी रात में देख रहा था है कि जो है यह बैट के जब कर रहे हैं और हमेशा जब करते रहते तो किसी को मालूम है कि कभी इन्होंने जब करना रोका भी है कि महाराज बोलते हैं कि जब मैं राख जिपको भी उठता था तो मैं उनके खिड़की के पास जाता था और मैं देखता था कि उस समय भी पूरा राद भर भी जो है वो हमेशा जब करते रहते हैं तो साइधी किसी आश्रम में किसी ने उनको सोते वे कभी देखा तो एक शुद्भक्त का ये लक्षन है कि मतलब वो बिना सोए भी जो है पूरी तरह से भक्तिमय गरूप में आध्यात्मी गरूप से जो है प्रेरित रह सकते हैं या जैसे दूसरा एक भागवतम में मैं सुन रहा था कि कई बार जो शुद्भक्त होते हैं वो शायद डीप स्लीप में चले जाए गहरी नींद में तो हो सकता है आप एक दो घंटे में भी उतना ही रेश ले लें जो आप छे घंटा आणड़ घंटे में लेतें तो बोलते हैं आज कल कई घड़ियां भी आती हैं तो घड़ियां लगां के पास महाराज जब भी मिले तो उन्होंने इतना ही सुना हरे कृष्णा उन्होंने हरे कृष्णा के अरावा कुछ नहीं बोला तो महाराज बोलते हैं कि मुझे ऐसा लगा कि शायद उनको अंग्रिजी नहीं आता तो ऐसे करके उनको लगने लगा तो अभी इसके उपर एक पूरी कथा आती है कि कैसे महाराज एक दिन मंगल आरती में नहीं उपते हैं तो इसके उपर हम अलचर्चा करेंगे कि मंगल आरती में नहीं आने के कारण उनको डाट पड़ती है अब यह जो है स्टार्टिंग में जब भक्ति में देरे-देरे आ रहे हैं जूड रहे हैं अब हमको कैसे डाट पड़ती है और तो हम सुनेंगे पर अभी गीता पे हम लोग आ जाते हैं गीता पे हमने जो है 31 लोग तक चर्चा किया और हमने यह देखा कि अरुजुन जो है वो यूद नहीं करना चाहते थे कि उनको लगा कि मुझे अपने परिवारवानों को नहीं मारना है और उनसे युद नहीं करना है तो फिर अभी 32 लोग से आगे आ रहा है वो बोल रहे हैं कि क्यों जो है मेरी राज्ये लेके मुझे क्या मिलेगा क्या खुशी मिलेगी अगर मैं अपने सारे परिवारवालों को जो है मैं उनको मैं मार दूंगा तो और यहां पे मेर गुरू है मेरे पिता है मेरे दादा जी है और मेरे पोते हैं वगरा वगरा सारे मित्र हैं तो इसलिए वो यहां पे युद नहीं करने की चर्चा करते हैं तो प्रहपात बता रहे है क्रिश्ण भगवान का नाम गोविंद है क्यों गोविंद का मतलब क्या है कि वो हमारे इ कि आप गुविंद हैं तो आप मेरी इंद्रियां संतुष्ट करें तो प्रोपात बोलते हैं कृष्ण भगवान हमारी इंद्रियां संतुष्ट करने के लिए बने नहीं है हमें भगवान गुविंद की इंद्रियों को संतुष्ट करना है हमें उनकी भक्ति करनी है हमें उनका problem हो जाता है तो हम लोग क्या सोचते हैं अरे भगवान ने मेरे साथ ऐसा क्यों किया अरे मैं तो उनका जब कर रहा था अरे मैं तो उनका भागवत सुन रहा था मैं तो उनकी कथा कर रहा था देखे भगवान का करते भी नहीं है हमारी सेवा करना है हमारा करते भी यह है जीवन परिंत भगवान की सेवा करना और भले ही कितने ही उत्राव चड़ाव आएं उसके साथ भी हमें भगवान को संतुष करना है तभी हम संतुष कोंगे तो प्रवपात बोलते हैं कि बहुतिक जगत में लोग सोचते हैं कि मेरी इंद्रियों की तित्ति होनी चाहिए और भगवान कोन होने चाहिए जो है order supplier मतलब जो जो मैं मांगू सब देने चाहिए भगवान तो ये प्रभाव से कोई आदमी संतुष नहीं होगा लेकिन जो भगवान को संतुष करेगा तो भगवान प्रसंद होते ही अपने आप पुरी तरसे संतुष हो जाएगा प्रवपा लिख रहे हैं क्योंकि भगट हमेशा भगवान को संतुष करना चाहता है तो इसलिए और वो हर एक चीज़ स्विकार करता है जो चीज भगवान की सेवा में लगता है तो अपने लिए कुछ नहीं स्विकार करता है वो सब चीज भगवान के लिए स्विकार करता है तो अगर उसको एश्वरी मिले तो एश्वरी भी स्विकार करेगा लेकिन अगर उसको अपने इंद्रभूख के लिए थोड़ा सा भी कुछ चीज मिल रहा है तो वो स्विक्तार नहीं करता है He should not accept a funding मतलब अपने कारिय के लिए और भगवान की इच्छा नहीं हो तो हमें कुछ भी अपने जीवन में स्विक्तार नहीं करना चाहिए तो अभी अर्जुन को ये नहीं मालम चल रहा था कि रणभूमे में जितने भी आये हैं उनको प्रिश्णा ने पहले ही मार दिया है और प्रिश्णा चाहते थे कि अभी वो निमत्त बने निमत्त बने मतलब जो प्रिश्णा भवान की इच्छा है वो इनके द्वारा पूरी करना चाहते थे और बोलते हैं आप निमत्त बनिया और निमत्त बनके आप इन सब का वद करिए तो एक जो भक्त होता है वो कभी भी उनके साथ कोई बुराई करता है तो उसके साथ प्रतिकार नहीं करता तो ये जो है अगर कोई वैशनों के साथ गलत कार ये करता है तो विल्कुल शमा नहीं करते और प्रहुपात बोल रहे हैं कि भगवान का कोई अपराद करें तो भगवान अपने लिए कभी शमा कर देंगे लेकिन अगर किसी भग का अपराद हुआ है तो भग को कभी शमा नहीं करें ऐसे बता रहे हैं मतलब भगत के प्रती किसी ने अपरात किया है तो ऐसे व्यक्ति को कभी शमा नहीं करें तो जो है यह ध्यान रखना है भगवान अपने लिए अगर उनका कोई अपमान कर देता है तो शमा कर लेते हैं लेकिन अगर उनके भगतों कोई अपमान करता है तो भगवान कभी शमा नहीं करते हैं तो फिर यहां बोलते हैं कि अरे हमें पाप लगेगा अगर हम इन सब को मारेंगे तो यह उनका एक और कारण था तो प्रहपद यहां तात्वर में बलता हैं कि छे तरके लोग होते हैं जिनको हम हत्या कर दें तो पाप नहीं लगता ये वेदिक शास्टों में दिया गया है जहर देने वाले घर में जो आग लगाते हैं जो खतरनाक पस्तर शास्टों पर आकरमन करते हैं जो धन लूट लेते हैं जो दूसरे का जमीन ले लेता है या जो दूसरे की बीवी को आगवा करता है तो ये छे लोगों को मारने से पाप नहीं लगता है तो लोग उसको याद करते हैं लेकिन वो जो है यह नहीं थे कायर नहीं थे जब रावन ने उनकी भारिया को उठाया तो उन्होंने जो है उसको ऐसा शिक्षंड दिया जो इतिहास में सब गवाएं उस बात के लिए तो यहां पर माधव करके अर्जुन कृष्णा को संभोधित क रहता है माधव मतलब लक्ष्मी के पति तो लक्ष्मी मतलब जो है गुड फॉर्चुन या अहो भाग्य तो प्रवपा लिख रहे हैं कि कृष्णा भगवान किसी की जीवन में भी दुर भाग्य नहीं लाते भक्तों के बारे में क्या कहीं यह लास्ट लाइन है च्छति श कि हमारे जीवन में कोई भी कार्य हो रहा है वो दुर्भाग्य पुर्व नहीं है वो दुर्भाग्य शाली नहीं है तो यह कृष्णा भगवान किसी की भी जीवन में दुर्भाग्य नहीं लाते तो भक्तों के बारे में क्या कहें तो भक्तों के जीवन में तो सब अच्छ वेसे ही करें तो प्राभपा लिख रहे हैं अरतिश श्लोक में जो श exagger तो दोनों को मैं उसको भाग ले लेना चाहिए जुआ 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 या युद तो बोलते हैं अर्जुन भी शत्रिया थे तो दुर्युधिन ने उनको ललका रहा था तो उनको युद करना चाहिए तो मैं सिर्फ इस श्लोक पे देखा कि प्रवपाद ने क्या कहा है तो अभी तक देखे हम 38 श्लोक पे आ गए हैं पर 38 श्लोकों में सिर्फ पहला श्लोक में ले रहा हूं इस पहले श्लोक में मैं आपको बता रहा हूं कि प्रवपाद ने जब इस श्लोक पर प्रवचन दिया और हो सकता है मैं समय निकाल के पीछे के सारे श्लोक पढ़ूँगा और जब भी हम गीता पढ़ रहे हैं तो गीता के ताफपरियों के साथ साथ प्रहुपाद ने इंच श्लोकों में जहां जहां भी विश्व भर में प्रवचन दिये थे तो प्रहुपाद के भी जो मुख्य पॉइंट्स हैं वो भी मैं आप लोग को बताऊंगा ये के भागवत्म तो अभी हमें सुनते रहना है तो किसी को कोई जल्दी नहीं है कुछ खतम भी करने में घाई नहीं करना है तो श्रवन के बारे में नई-ई-ई-चीज सुन पाएंगे सीख पाएंगे तो हमारे लिए प्रवेश करने नहीं दे अपने जीवन में अगर ये दोनों चीज हमारे जीवन में प्रवेश हो गए तो ध्यान रखेगा हमारी बुद्धी ब्रश्ट हो जाएगी तो दुर्योधन की बुद्धी ब्रश्ट हो गए प्रवपाद बोल रहा है इसलिए वो अपने परिवार वालों को मारने के लिए आ गया तो अर्जुन बोल रहा है उसकी बुद्धी ब्रश्ट हुई है मेरी ठोड़ी लोप से प्रेरिध मैं क्यों आंदा होट लेकिन लोग कभी संतुष नहीं होने वाला है तो दियान रखे अगर हम लोग में थोड़ी लोग के प्रवर्ती है तो हमें समझना चाहिए जीवन परियंत लोग संतुष नहीं होने वाला है अगर किसी व्यक्ति को पूरी दुनिया मिल जाए दूसरा इस दुनिया का हर एक इंद्रभोग वो करे उसके बाद भी वो संतुष नहीं होगा ये है लोग का असर दिस ग्रीड तो देखिये लोग कितना खतरना चीज़ है मतलब अभी प्रवपात के जब मैं प्रवचन में जा रहा हूं तो मुझे और गहराई में चीज समझ में आ रहा है मुझे लगता था हाँ लोग है लोग है प्रवचन में बहुत आसान है बोलना काम कुरोध लोग मो लोग ऐसा चीज है कि पूरी दुनिया का सत्ता मिल जाए तब भी संतुष नहीं होगा दूसरा दुनिया में जितनी भी चीज़े हैं वो सब में भोग कर लूँ उसके बाद भी में संतुष नहीं होगा ये है लोग और प्रवपाद इसका अंतिम समाधान दे रहे हैं ये बोलते हुए कि अगर हमें लोग करना है तो कृष्ण भक्ती में आगे बढ़ने के लिए लोग करना चाहिए तो ये लोग जो है हमारा कल्यान का कारण बनेगा तत्रलॉल्यम एक मूलम तो वो एक ही चीज है जो आगे बढ़ने के लिए तो देखे प्रवपाद के प्रवचन में मुझे काफी और गहराई मालम चली इनी श्लोकों के बार मैं मैं तो हम लोग आगे कत्या करेंगे तो उन्में हम प्रवपाद के दूसरे दूसरे पॉइंट भी इंक्लू criminal करेंगे और वह भी और धुरवन करेंगी बहुत बहुत धन्यवाद स्रुस्वक्तों का और अ क्रिश्चन